Dwarka today से मैं परेश पाઢિયા द्वारकाधीश मंदिर के बिल्कुल नीचे, ये छप्पन सीढ़ी के पास हम खड़े हैं अभी। मैं आपको कुछ बात ये बताना चाहता हूँ कि जो वायु नाम का चक्रवात था और वायु नाम के चक्रवात से पूरा गुजरात, सौराष्ट्र और कच्छ के ऊपर में ये बहुत खतरा मंडरा रहा था और काफ़ी परेशानी गवर्नमेंट को भी, तंत्र को भी ऐसी थी कि लोगों की जान हानि, माल हानि ना हो। और ख़ास करके मैं अभी द्वारकाधीश मंदिर की बात करूं तो आने वाले यात्रियों को भी दो किलोमीटर दूर से डाइवर्ट करते थे, यानी रोकते थे कि ताकि वो द्वारका में ना आए, क्योंकि ऐसी परेशानी खड़ी थी चक्रवात के हिसाब से। और जितने भी यात्री लोग जो होटल में थे उनको भी कहा जा रहा था कि आप जल्दी से जल्दी द्वारका छोड़िए। तो ये सारी बातें अभी जो है वो मेरे अंदाज से वो परेशानी टल गई है। वो खतरा जो वायु नाम के चक्रवात का था वो भी टल चुका है और यात्री लोग आना शुरुआत हो गई है। द्वारका में यात्री लोग आ रहे हैं, दर्शन कर रहे हैं। दूसरी बात ये बताना चाहता हूँ मैं कि पिछले जो दो दिन थे वो दो दिनों में बहुत ज़्यादा हवा का रुख, हवा बहुत ज़्यादा थी। हवा इतनी ज़्यादा थी कि ऊपर जो अभी आप देख रहे हैं कि भगवान द्वारकाधीश के ये शिखर पे 150 फुट ऊंचा शिखर है ये, और रोजाना द्वारिका और द्वारकाधीश के शिखर में पांच दफ़ा ये भगवान का झंडा, भगवान का ये फ्लैग बदली किया जाता है। तो गुजरात गवर्नमेंट की तरफ से या तो ऐसा मान सकते हैं कि कलेक्टर की तरफ से ये सब बताया गया था कि आप इतनी ऊपर ना चढ़ें, और जो ये फ्लैग चेंज करने का समय है या फ्लैग चेंज जो कर रहे हैं आप, वो नीचे वाले जो शिखर है, मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक नीचा नीचे एक जो शिखर है वहाँ पे जो भी फ्लैग चेंज करना है वो वहाँ पे आप रखिए। यानी दो दिन ये द्वारकाधीश के शिखर पे कभी इतिहास में नहीं हुआ ऐसी बात घटित तो हुई है, वो चक्रवात की वजह से ही हुई। पीछे जो दो दिन गए हैं वो दिन दो दिन के अंदर में जो भी कोई ध्वजा लगी है वो नीचे वाले शिखर में लगी है। लेकिन आज आपके सामने हूं मैं, आज से ये जो रेगुलर जो फ्लैग चलता है वो उसका उसकी शुरुआत हो चुकी है। रोजाना जो ध्वजा लगती है वो अपने टाइम से लग रही है, और फिर भी जहाँ पे रेगुलर यानी कि रोज जो भगवान का ये फ्लैग जो लगता है उसी तरह से ये शुरुआत हुई है।
तो नीचे से जो फ्लैग लगाते थे वो फ्लैग अब नहीं लगाया जाएगा। जो मूल स्थान और मूल शिखर पे जो फ्लैग लगना चाहिए उसी जगह से ये फ्लैग लगना शुरू हुआ है। कुछ यात्री लोग हमारे साथ में हैं, उनको भी पूछेंगे आप कहाँ से आए हैं?
जी, हम जो एमपी से आए हैं, जबलपुर से।
जबलपुर यानी गोटेगांव, नरसिंहपुर, जबलपुर, सिवनी, ये सारी जगह हैं। आ, मैं एक प्रश्न तो ये पूछना चाहूँगा, आप लोगों ने भी तो न्यूज़ सुना होगा और आप लोगों ने भी तो यहाँ पे आया हुआ जो खतरा है वायु नाम का चक्रवात, फिर भी आप द्वारका किस तरह से पहुँचे और कैसे
जी, हम लोगों का एक सपना था पहले से कि हम लोग यहाँ आए हैं तो ज़रूर देख के जाएंगे। खासकर मेरी अड़ी थी कि मैं आई हूँ तो मैं द्वारकाधीश के दर्शन करके जाऊँगी और उन्हीं के ऊपर था जो आज हमें उनकी कृपा से सब लोगों को दर्शन हो गए हम लोगों को। मैं बहुत बहुत आभारी हूँ उनकी।
पहुँचे? बाई बाई ट्रेन आए या बाई रोड आए?
बस बाई बस से आए हैं अपनी बस लेकर के आए हैं।
बीच रास्ते में कोई परेशानी तो खड़ी नहीं हुई?
परेशानी नहीं हुई।
द्वारकाधीश के दर्शन हो चुके हैं
द्वारकाधीश के दर्शन हो चुके हैं और सोमनाथ के भी दर्शन कर लिए हैं हमने।
हमारी इच्छा थी
और यहाँ द्वारिका में कोई ऐसी परेशानी हुई आप
नहीं, कोई परेशानी, किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं हुई।
एकोमोडेशन की या कोई इस तरह की कोई?
नहीं नहीं, कोई परेशानी नहीं हुई, कैसी भी बढ़िया तरीके।
हम ब्रज के रहने वाले हैं ब्रजवासी वृंदावन से रहने वाले हैं। हाँ जी।
क्या कहना चाहेंगे?
होडल हरियाणा से आए हैं। द्वारकाधीश में असीम जो श्रद्धा है हमारी, उस कारण हमें दर्शन हो, हो सके हैं। हमें कोई आभास नहीं था कि यहाँ तूफान आएगा। हमें पहले से ये महसूस है कि यहाँ तूफान टल जाएगा। द्वारकाधीश की कृपा से हमारे दर्शन हुए हैं और उनकी कृपा से हम यहाँ पधारे हैं।
द्वारका वासियों को तो पूरा विश्वास द्वारकाधीश पे आगे भी रहा है, अभी भी है और आने वाले समय में भी रहता है। लेकिन मेरे पीछे जो यात्री खड़े हैं, कुछ हरियाणा से भी हैं, कुछ जबलपुर से हैं, यानी मध्य प्रदेश से भी हैं। उन लोगों का भी द्वारिकाधीश के ऊपर में अटूट विश्वास है कि जो भी कोई कितना भी भयंकर तूफान हो, वो वो तूफान जो है वो टल जाएगा और यहाँ द्वारकाधीश जो है वो कोई भी चक्रवात को इस जगह पर में कैसे भी आए, हम द्वारकाधीश जाएंगे, हम द्वारकाधीश का दर्शन करेंगे। और आज ये यात्रियों जो हैं वो बाई रोड आए हैं, अकेले द्वारकाधीश का दर्शन नहीं किए, सोमनाथ जी का भी दर्शन किए हैं और सोमनाथ जी में भी महादेव की कृपा से कोई परेशानी नहीं हुई है और द्वारका में भी ये यात्रियों को कोई भी परेशानी नहीं हुई है, ना रुकने की ना दर्शन की। और आज खुश होकर के दर्शन कर कर के वो अपने जगह वापस जाएंगे। तो मेरा दो आपको दो बातें मैंने जो बतानी थी dwarka today के माध्यम से। एक, जो फ्लैग चढ़ रहा है, जो ध्वजा लग रही है, वो अपने मूल स्थान पे वापस आज से शुरुआत हो चुकी है। <clears throat> नंबर एक और नंबर दो, जो यात्री वापस द्वारका दर्शन करने के लिए आ रहे हैं, यानी यात्री लोगों के दिमाग में जो खौफ था वायु नाम के चक्रवात का, वो भी हट चुका है। और
हम भैया जी लखनऊ से आए हैं। हमारी बहुत इच्छा थी, बहुत इच्छा थी कि द्वारिकाधीश महाराज के दर्शन हो, लेकिन एक हमने ट्रेन रिजर्वेशन कराने गए तो कैंसिल हो गई।
हजरत हजरतगंज अमीनाबाद भूल भुलैया।
तो हमने सोचा लो हमारी कैंसिल ट्रेन हो गई, दूसरे दिन की ट्रेन मिली, इसलिए कि हमको लगता दर्शन हम होने थे द्वारिकाधीश के। और आज हमारी मनोकामना पूर्ण हो गई, द्वारिकाधीश के दर्शन हो गए। वो ट्रेन अगर हमारी रिजर्वेशन होती तो हमको दर्शन नहीं मिलते कि हाँ भगवान की बहुत बड़ी कृपा है और हमको दर्शन अच्छे से हुए। और हमारे घुटनों में बहुत तकलीफ है, लेकिन द्वारिकाधीश की महाराज से कृपा से हमको बहुत अच्छे दर्शन मिले।
बिल्कुल, तो द्वारकाधीश अपने यात्रियों के बगैर नहीं रह सकते और यात्री द्वारकाधीश के बगैर नहीं रह सकते। तो ये एक अटूट जो रिश्ता है यात्री और द्वारकाधीश के बीच में और द्वारकाधीश और यात्री के बीच में, आप देख सकते हैं कि कितनी भी परेशानी हो, लोग यहाँ पर में आ रहे हैं और द्वारकाधीश के दर्शन कर रहे हैं।